बश्कार दोस्तों, Target with PS Parihar चैनल में आपका स्वागत है सुवख के इस वीडियो में ऐसे सुचनाय होती है जो इविने समचार पत्रों पर 6 वी होती है और विद्यारतियों के लिए आवश्यक होती है तो आइए सुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समचार पत्रों में विद्यारति जीवन से सुमधित कौन कौन से सुचना है आगे बढ़ने से पहले एक सुचना है उन विद्यारतियों के लिए जो विद्यारति कीसी भी पर्ठियोगी पर एक्षक की तैयारी कर रहे है जिसका नाम है विकिट टेकिंग डिल से 14 और 15 अक्टूबर तक की आफ़र है किवल दो दिन के लिए इसमें जो yearly pass मॉक्टेस्ट का जिसकी कीमत 699-399 बुगा करती थी वो अब आपको 399 रुपय में ये yearly pass मिल जाएगा इसमें आपको एक code का प्रियो करना होगा target with PS पर यहाँ तो इसमें आपको 10% की चूट भी मिल जाएगी और टेस्ट इबुक के बारे में मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि ये भारत का सबसे बड़ा online मॉक्टेस्ट का प्रेटफार्म है जहाँ पर 16 लाग से ज्यादा चात्र जूड़े वें 12 से अधिक भासाओं में मॉक्रिष्ट उपलब्द है और चाहे आप railway की त्यारी करें बैंक की, UPSC की, UPSC की, UPSC की, UPSC की कोई भी भरती की आप त्यारी करें तो आपको इस भरती में ये टेस्ट मिल जाएगा लिंक मैंने इसकी डिस्क्रिष्ट बाक्स और कमेंट बाक्स दोनों जगे उवलब्द करा दी है चलिए, सुरू करते हैं और सबसे जो पहली सूचना है वो नई निक्ति तक रिटायर्ड सिक्चक पढ़ाएंगे सियम और लिखा है कि मुक्मंत्र योगी अधितनाथ ने कहा है कि जब तक नई शिक्चकों की निक्ति ना हो जाए तब तक सेवा निवरत सिक्चकों से ही सेवाई ली जाएं उन्हें एक तय मानदे दिया जाए तो यहाँ पर बस मानदे का खेल आउ संवीदा का खेल यही मामला है और सियम ये भी तो कह सकते थे कि नई नुक्ति रिटार्मेंट के पहले पहले नई नुक्ति हो जाने चाहिए इसकी प्रक्रिया पहले ही शुरू कर देनी चाहिए कि कितने अध्यापक सिवर निवरत होने वाले हैं एक दो साल आगे का डाटा निकाल करके वो भरती पहले ही कंप्लीट की जा सकती है खैर यहां पर आगे देखी क्या लिका है उन्होंने का कि पिछली सरकार में मादमिक सिक्चा के कालेज नकल के अड़े बन गयती जिनमें ठेके पर नकल कराई जाती थी पिछले च्छे वर्स में सुधार हुआ है और बीते वर्स मादमिक सिक्चा परिशत के द्वारा दूसरी न्यूज ही खोल रही है वास्तों में कल मुख्यमंत्री एक कारक्रम में बिच दौरत चाहिनित छात्रों को निक्टपत्र दे रहे थे और उसमें ये बाते कहेंगी और वहीं पर यह आज की खबर है उत्तर-प्रदेश की भरतियों के भेटाचार की C.M. जहांपर पहले के बारे में बता रहे थे और ये आज का समचार पत्र है पता ने C.M. पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते हैं ये बात धहन देनी चाहिए और UP में बिधान परिसद बेरती की C.B.I. जाट पर रोक लग गई है आज के कई समचार पत्रों में इसके बारे मे सुचना दी गई यह देखिए यहां पर लिखा कि सुप्रम कोर्ट ने इलाहबाद हाई कोट के उस फैसले पर रोग लगा दिये जिसमें को बिधान परिसद सचवाले में हुई भरती प्रक्रिया की प्रारंभिक जाच करने का निर्देश दी गया था हाई कोट के 23 सितंबर को दिये गए फैसले के खिलाब यूपी बिधान परिसद और राज सरकार की विशेस अनुमत याचिकाओं पर जस्टिस हरीकेस राय और जस 76 में सरकार ने 2019 में संसोदन किया था इस संसोदन के जड़ी उत्तर प्रदेश लोग सेवा आयो को बरती प्रक्रिया को कुछ फिफल अबर्तियों की और से चुनोती दिए थी किस तरीके से समचार पत्र चपा हुआ है वही तो जाएंगे चैनित क्यों जाएंगे कोड़ हाई कोड की एकल पीट ने मामले को खारिज कर दिया था लेकिन जब मामला खंडपीट के समच अपील में गया तो उसने विधान सबाब विधान परिशत के लिए कर्मचारियों के लिए भरती प्रक्रिया की निस्पच्षता पर संद्धे विक्त गया इसके बाद हाई कोड़ रही थी कि कौन कौन से चैनित हुए हैं और कितने मेरिट है कितने एकेडमी क्या कौन से एजन्सी है तो जितने भी अधिकारी है सब इसी की वज़े से चुकि यह लोग सुप्रीम कोड जा रहे थे और कोई चुटी पर चला गया कोई अनाकानी करता कोई बीमार हो गया तो कि इस संसोधन के तरफ परिशत के चेर्मेन के उद्देश से किसी बायरी अजन्सी का वियो करने का विकल पर चुन सकते थे मतलब अगर आगर आगको अधिकार दे दिया गया है पदों को भरने का यहां पर जम करके जिसको मौका मिलता है वो चुक्चा नहीं और जम करके ल बहुत सारी वीडियो बनाये थे जब भर्ती कंप्लीट हुई थी और वैसे विद्यार्थियों ने बहुत साला डाटा मुझको भी बेचा था इस सर देखिए इतना अनर्थ हो गया इस वर्ती में हमारा कुछ करिए और कल 69 जार्थियों के विद्यार्थियों नहीं जिबर अगली सूजना TGT-PGT की वैकेंसी की है यहाँ पर EMRS ट्राइबल की जो वैकेंसी आई थी रुख गई थी उत्राखंड के कुछ जो शिक्षक है वो कोड चले गया थे और जब इसके विग्यापंच चल रहा था तो उसके कुछ दिन पहले कोड ने इस भर्ती पर रोग पर PGT के थे प्रिंसिपल के थे और भी करमचारियों के थे तो उस भर्ती में कुछ हल चल भी है और फिर से आवेदन सुरू हो गये है जो जो विद्यारती आवेदन ना कर पाएं वे विद्यारती आवेदन कर लें तो यहाँ पर आवेदन का मौका दिया गया है 19 सेलेक्शन एक्जामिनेशन 2023 हैज बीन एक्सेंडेट तिल 19 अक्टूबर 2023 तो यूदिस अक्टूबर तक आवेदन का मौका दिया गया है और यहाँ पर देख सकते हैं कि जिस पद के लिए आपको आवेदन करना हो जैसे अप्लाइफ फॉर दे पोस्ट आफ पीजिटी अप पर फिलाल देख लीजिए जो टोटल हैं पांस हजार चैसो साथ हास्टल वार्डन फोरुस के 335 हास्टल वार्डन माईला के 334 पर और यहां पर यह सब्जेक्ट वाइस भी लिखा जिससे आप लोग यहां पर देख सकते हैं तो पूरा जो विस्तिरत नोटिफिकेशन है य सब्सक्राइब जाकर के देख सकते हैं और अपनी योगता के हिसाप से यहां पर आविधन कर सकते हैं एसके मातम से कुल 11,788 पर बढ़ती होगी और वहीं पर विभागी परिक्चा के लिए भी आल्लाइन आविधन मांगे हैं यहां पर लिखाकरसी प्राविधिक साइक बढ़ती मामले में परिक्चा के बार बार धर्ना परदसन को देखते वे उत्तर प्रतिस लुक सेवा आयोगने सुक्रवार को 1564 अभरतियों का विभाण बेब साइट पर चारी कर दिया उत्तर प्रतिस दिनस सेवा चन आयोग और क्रसी निदेश सालय को सूची भी बेज दिया यूबी प्यस्टी से 2013 में क्रसी प्राविदिक सायकों की बरति भी थी और बरति के दौरान कई ये बरतियों नहीं हाई कोट में याज का भी दागता दिदी थी और इसमें 15 दिन का मौका दिया गया विद्धारतियों को इसमें किसी विद्धारति को कोई आपति तो नहीं है इगनू से विद्धारति अभी भी यूजी और पीजी कोर्स में दाखिल के लिए आवेदन कर सकते हैं लास्ट डेट 20 अक्टूबर है और यह हो गया आज का वीडियो वीडियो पच्छा लगा हो आपके काम तो लाइक कर दें और जिन चात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब न किया हो सब्सक्राइब कर लें पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धुनवार